विराट कोली ने प्रेस कॉंफरेंस अटेंड की और उनसे एक सवाल किया गया कि जो आपने 6-8 महीने गुजारे और जिस तरीके से आपका फॉर्म भी डिप हो रहा था आपकी मेंडल स्ट्रीट भी ठीक नहीं थी तो आपने वो वक्त कैसे बिताया विराट कोली ने साफसाफ बात करें कि जब मैंने टेस्ट कैप्टेंसी छोड़ी थी तब मुझे सिर्फ एक मेसेज आया था जिनके साथ मैं खेल चुका हूँ सिर्फ उनका मेसेज आया था वो है महिंदर सिंग दोनी उसके अलावा किसी और मुझे मेसेज नहीं करा और बहुत लोग के पास मेरा नंबर है और बहुत लोग टीवी पर सजेशन्स भी दे रहे थे अपने अलग-अलग ओपीनियन्स और पस्पेक्टिव भी दे रहे थे ना मुझे महिंदर सिंग दोनी से कुछ चाहिए ना उन्हें मुझे से कुछ चाहिए ना मेरे मन में उनके लिए कोई इंसेक्योरिटी है ना उनके मन में कोई मेरे लिए इंसेक्योरिटी है और सब चीज एकदम नाचुरल है और यही सब लगातार यही सब चीजे काफी अच्छी लगती हैं और विराट कोली जिस तरीके से उनके मुरीद है MS धोनी के और एक तरीके से उनके स्टूडन्ट भी है और MS धोनी की कप्तानी के अंडर ही उन्होंने अपना डेब्यू किया था और कहीं न कहीं अपना एक बहुत अच्छा दोस्त मानते हैं और बहुत अच्छा कंपैनियन मानते हैं विराट कोली महिंदर सिंग धोनी को और उसके लिए मैं हमेशा grateful हूँ, 7 और 18 forever भी लिखा उन्होंने, यानि कि 7 जो महिंदर सिंग दोनी का जर्सी नंबर था 18 विराट को लिखा है, तो इन दोनों को जोड के उन्होंने बनाया था 7 और 18 forever, तो हम जानते हैं किस तरीके से इन दोनों की दोस्ती इतनी अच्छी रह है, अभी अभी IPL 2022 में भी वो दोनों जब मिले थे तो आपस में कितने मिल जूल कर रह रहे थे और गले मिल रहे थे और वही हसी मजाग चल रहा था उनका जैसे कि हमेशा से चलता रहा है, वही अगर हम बात करें जब दोनों भारतिये टीम के लिए खेला करते थे, स्पेश होती थी, और बड़ी बात यह है कि गेम की अंडरस्टैंडिंग दोनों की लगबाग सेम ही थी, और इतना बड़ीया कनेक्शन था दोनों में इतनी बड़ीया अंडरस्टैंडिंग थी, एक बंद सिरफ दूसरे को आँख दिखाता था और दोनों भाग पड़ते थे, तो यह सब अंडरस्टैंडिंग बनाने से आती है, जब आपको सामने वाले से कुछ लेना देना नहीं हो, कुछ इंसेक्योरिटी नहीं हो, और दोनों के पास एक जैनुवन, दोनों एक दूसरे के लिए जो एक जैनुवन रिस्पेक्ट होती है, वो हो, वही बात करी विराट क साल तक याद रखी जाएगी महिंदिर सिंग धोनी और विराट कोली की, फिलाल आप सभी क्या सोचते हैं दोनों की दोस्ती के बारे में, और आप कितने सहमत हैं विराट कोली के इन बयानों के बारे में, और आप कितने पल इन दोनों की दोस्ती के भारती क्रिकिट टीम से जुड़े याद करते हैं आप कमेंट सेक्षन में बड़ा बता सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें